नमस्कार दोस्तों, welcome to Oshi Astrology. मैं नीतू सिंह। दोस्तों, मुझसे जुड़ने के लिए चैनल के साथ जुड़िए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो ये जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि आपका पर्स पैसों से भरा रहे, अगर आप चाहते हैं कि आप फिजूल खर्चे ना करें, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसको हम पर्स में रखकर अपने फिजूल खर्चों से बच सकते हैं। क्या होता है कि हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी खरीद लेते हैं, अगर हमारे पास पैसा होता है तो उसकी ज़रूरत नहीं है, तो क्या हुआ कि हमने पैसे को वेस्ट किया। और बहुत लोगों के हाथों पे कंट्रोल नहीं होता है कि पैसा बहुत है, चलो पैसे पर्स में पड़े हैं तो चलो कल की कल कल सोचेंगे, आज जो है उसको उड़ा देते हैं। फिर क्या होता है, वो परेशानी में पड़ जाते हैं, प्रॉब्लम फिर उनको झेलनी पड़ती है। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसको हम पर्स में रखकर अपने फिजूल खर्चों को रोक सकते हैं, तो चलिए जानते हैं। वास्तु के अनुसार और शास्त्रों के अनुसार अगर जो व्यक्ति पर्स में माता लक्ष्मी की बैठी हुई तस्वीर रखता है तो कहते हैं कि उसका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहता है। माँ लक्ष्मी की तस्वीर आपको ऐसी रखनी है जो कमल के आसन पे बैठी हो, और इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि वो खड़ी ना हो, बैठी हुई तस्वीर आपको अपने पर्स में रखनी है। पर्स में अक्षत रखने से, यानी चावल, और कौन से चावल रखने हैं आपको? खड़े चावल रखने हैं। खंडित चावल को कभी भी भूल भूल के कहीं भी यूज़ नहीं किया जाता है, ना ही पूजा पूजा में यूज़ किया जाता है, ना ही आप उन्हें पर्स में रख सकते हैं। तो अगर आप चावल पर्स में रखते हैं तो शास्त्रों के अनुसार ऐसा करने से जो हम हम फिजूल खर्चे करते हैं जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती, उन खर्चों पे रोक लगती है। तीसरा उपाय है, आपको क्या करना है, पीपल का पत्ता आपको फ्राइडे वाले दिन उसकी पूजा विधि विधान से करके उसके ऊपर आपको रोली से स्ट्रीम रख के अपने पर्स में रखना है। जैसे ही वो सूख जाए फिर आपको क्या करना है, नेक्स्ट फ्राइडे सेम वैसे ही करना है, उस पत्ते को चेंज करना है। दूसरा पत्ता आपको पूजा करके अपने पर्स में रख लेना, लेकिन जो पत्ता सूख गया उसको कहीं इधर उधर नहीं फेंकना है, या तो आप कहीं पीपल में नीचे जाके रख दें या फिर कोई आपके आसपास पानी हो और वहाँ पे जाके उसका विसर्जन कर दें। ये तीन चीज़ें पर्स में रखने से माता लक्ष्मी का निवास होता है, आपके फिजूल खर्चों पे रुकावट लगती है और लेडीज़ तो सबसे ज़्यादा फिजूल खर्चे करती है, ये तो पता ही होगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई, वीडियो लाइक करें, शेयर करें, मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे, जय माता दी।